एक टाइम पर जब देश के हर एंट्रेंस एग्जाम में स्कैम और धांधली निकल रही है, नीट को लेकर बच्चे प्रोटेस्ट कर रहे हैं, बात सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच चुकी है, सरकार को बचाव करना पड़ रहा है, एक्सप्लेनेशन देना पड़ रहा है, उसी समय देश के नहीं दुनिया के शायद सबसे कठिन परीक्षा के बारे में भी अब सवाल उठ रहे हैं, उंगलियां उठ रही हैं upsc पर। क्या upsc के एग्जामिनेशंस बिल्कुल ट्रांसपेरेंट है? क्या आईएएस में भर्ती एकदम फूल प्रूफ रही है या यहां भी सिस्टम को मैनिपुलेट करने की कोशिश की गई है? ये सवाल और भी तेज हो गए हैं इनकी वजह से। मिलिए pooja khedkar से। पिछले 24 घंटों में इनका पास्ट, इनका प्रेजेंट, इस सब कुछ एग्जामिनेशन किया जा रहा है, बहुत कुछ सामने आ रहा है और जो दिख रहा है उससे लोगों का upsc से, आईएएस अफसर से विश्वास पूरी तरीके से उखड़ सकता है। यह मामला काफी सीरियस है। पहले बात करते हैं कि ये लाट साहब ias officer सुर्खियों में आई क्यों, मीडिया का अटेंशन इन पर पड़ा क्यों?
वायलात साहब,
उसके बाद upsc सिलेक्शन प्रोसेस, नेपोटिज्म और एक्शन पॉइंट्स पर भी आएंगे आज के वेरी क्विक देशभक्त एपिसोड में।
हम्म,
हुआ यूं कि प्रोबेशनर ऑफिसर के दर्जे पर इन्होंने ज्वाइनिंग की। खेडकर ने ज्वाइनिंग करते ही अपने मांगे शुरू कर दी, जैसे कि अपनी audi गाड़ी के लिए एक वीआईपी नंबर प्लेट।
अच्छा, इसकी खुद की, इनकी खुद की audi कार थी। ओके,
अब ये नंबर प्लेट अपेरेंटली एक कॉन्ट्रैक्टर से मुहैया कराया गया। वो अलग बात है कि सर्विस रूल साफ तौर से मना करती है कि आप किसी प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर से ऐसे फेवर नहीं ले सकते हो, चाहे वो नंबर प्लेट हो चाहे वो व्हीकल हो जो कि गवर्नमेंट वर्क में इस्तेमाल हो रहा है। बिल्कुल मना है, लेकिन उन्होंने अपना इन्फ्लुएंस का इस्तेमाल करते हुए रेगुलेशन को बाईपास कर दिया। और हालांकि वो एक प्रोबेशनरी ऑफिसर है, उन्होंने अपने audi, अपने लग्जरी audi गाड़ी के ऊपर लाल बत्ती भी लगा दी। अब बताइए, ias officer हैं, इतना फायदा तो मिलना ही चाहिए। किस काम का ias officer जिसके पास एक लाल बत्ती ना हो? अगर बात लाल बत्ती की होती, अगर बात वीआईपी प्लेट की भी होती, तो किसी को ज्यादा फर्क नहीं पड़ता। ये सारी चीजें तो हमने एक्सेप्टेड कर ली हैं,
हाँ हाँ, तुम्हारे कॉमन वर्नाकुलर में मिलता है भाई। घर में बच्चा, हम जब बड़े हो रहे थे छोटे में, यही तो चीज़ होती है तुम्हारे आइज का होल वही होता है कि बेटा एक लाल बत्ती का वही अलग होता है, बताया जाता है बेटा सब कुछ कर ले, पैसा से सब कमा ले बेटा, लेकिन लाल बत्ती
ये तो नॉर्मलाइज कर ली है।
या नीली बत्ती या जो भी,
लेकिन प्रोबेशनरी ias officer Khedkar ने एडिशनल कलेक्टर अजय मोरे के प्राइवेट चेंबर को एलिजिडली हथियाने की कोशिश की, यह बोलकर कि वो तो ias officer है तो चेंबर उनका है हक से। और साथ ही साथ उन्होंने फरमान दिया कि जल्द ही मेरे लिए पियोन, मेरे लिए स्टाफ का इंतजाम किया जाए।
पर ये सब चीज़ें ऑलरेडी आई थिंक मिलती नहीं हैं लोगों को।
बात तो सही है, ias officer ही क्या जिसके पास लंबा चौड़ा स्टाफ ना हो जिसके ऊपर वो अपना फरमान जारी करे। इसके साथ लेटर
<laughs> IAS officer क्या हो?
लेटर हेड की मांग की गई, visiting card, paper weight, name plate, royal seal, intercom, ये सारी मांगे की गई। मांगे पूरी भी होती, कोई कुछ
अरे ये तो मिलती है ना चीजें।
ना बोलता, क्योंकि खेडकर के जो फोफो हैं वो सीनियर रिटायर्ड अफसर जो ठहरे। इन्होंने, माने फोफो ने डिस्ट्रिक्ट कलेक्टरेट के ऑफिस पर दबाव भी डाला कि ये मांगे पूरी करो, नहीं तो तू जानता नहीं कि बाप कौन है इसका। इस दादागिरी के चलते खेडकर के खिलाफ कंप्लेंट दर्ज हुई, कंप्लेंट स्टेट चीफ सेक्रेटरी तक गई और सरकार ने उसे पुणे से विदर्भ के वाशिम में ट्रांसफर कर दिया। लेकिन फिर भी यह सवाल, रूल्स के अनुसार एक प्रोबेशनरी ऑफिसर को होम डिस्ट्रिक्ट और उसके आसपास पोस्टिंग नहीं दी जाती है, लेकिन यहां भी रूल्स को बेंड कर दिया गया।
डैम।
भाई बहुत ज्यादा ही पहुंच है। फिलहाल बात प्राइम मिनिस्टर ऑफिस तक पहुंच चुकी है। पीएम ऑफिस ने इस बात पर रिपोर्ट मांगी है। साथ ही साथ मसूरी स्थित Lal Bahadur Shastri national academy of administration, जहां पर इन होनहार अफसरों को ट्रेन किया जाता है, पब्लिक सर्विस के बारे में बताया जाता है, उसने भी रिपोर्ट मांगी है कि इस नए नवेले प्रोबेशनरी ऑफिसर ने ऐसा क्या किया जिसके वजह से उनका इस तरीके से तबादला किया गया है। खबर तो यह भी है कि pooja khedkar महाराष्ट्र के चीफ सेक्रेटरी के केबिन तक घुस गई थी बिना परमिशन, बिना अपॉइंटमेंट के। तो ये रहा IAS officer का तेवर। देखिए स्टोरी के दो तीन मिनट ही हुए हैं, मैगी
या बट इसको IAS officer का तेवर या बट वी कैन, हम जनरलाइज नहीं कर सकते ना। This is this one person.
नूडल्स ठीक से बनी भी नहीं है, लेकिन आपको एक बात तो समझ में आ चुकी है कि ये महिला आईएएस और उनके जो फौफा हैं उनकी पहुंच कहां तक थी।
Hmm, ओके, ओके,
लेकिन ये तो ट्रेलर है। खेडकर के हरकतों से शायद आईएएस में हो रहे एक बड़े स्कैम का पर्दा भी फाश हो सकता है और अब सरकार को पता लगाना होगा कि इस स्कैम में सिर्फ एक ही महिला अफसर शामिल है या ये एक सिस्टम बन चुका है जिससे सिस्टम को तोड़ा गया है, मरोड़ा गया है।
स्टिल
समझे कैसे? मीडिया में छपे रिपोर्ट्स की अगर आप माने तो देश की सेवा करने के लिए खेडकर को आईएएस की जरूरत भी नहीं है, आईएएस ज्वाइन करने की भी जरूरत नहीं है। उनके पास अपना ही इतना धन है, इतना ही पैसा है कि वो लोगों का भला खुद ही कर सकती हैं। लेकिन यह बात भी सच है कि आज के डेट में बहुत सारे आईएएस अफसर <clears throat> देश के भले के लिए नहीं, अपने भले और अपने बैंक बैलेंस के भले के लिए सिस्टम ज्वाइन करते हैं। अगर आप मीडिया में छपे रिपोर्ट्स की माने तो खेडकर के पास 110 एकड़ ऑफ एग्री
यार वो उनकी पर्सनल प्रॉपर्टी, उससे हमें क्या करना।
लाख रुपए की कंपनी।
ठीक है, तो ये तो हम फिर एक नैरेटिव रचना कर रहे हैं ना, बताओ गलत क्या किया भाई?
अच्छा ठीक है, बेनिफिट ऑफ डाउट देते हैं, अ, पैसा कमाना पाप थोड़ा ही ना है, है? Make in India, make in money in India.
Seriously bro, actual में तुम उसको सरकास्टिकली कह रहे हो। लिटरली इकोनॉमी चलती है ऑन द बेसिस ऑफ लोग कितना रुपए कमा रहे हैं। तुम कितने सारे मैट्रिक्स या वीडियोस होंगे जिसमें तुम लोगों के पैरे तोड़ रहे हो, जीडीपी पर कैपिटा ये सब बातें कर करके तुम खुद ही कर रहे होगे।
तो एक जगह रहो यार, क्या बुराई है भाई, पैसा अगर है किसी घर में जैसे भी, और अगर लीगल है, I am just saying that, I don't know, but अगर लीगल है, जनरेशनल वेल्थ भी है, ठीक है भाई, उनकी है। आई अंडरस्टैंड बैड बर्ताव, इंसान की पर्सनालिटी, मेरे को अभी तक जहाँ तक जो लग रहा है वो है पर्सनालिटी रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं, राइट, हाई नार्सिसिज्म, ये सब तुम्हारे जो ट्रेट्स हो गए तुम्हारे,
तीखे सवाल उठ रहे हैं कि क्या Maharashtra IAS officer doctor Pooja Khedkar ने फेक सर्टिफिकेट का इस्तेमाल किया था आईएएस में सिलेक्शन के लिए। खेडकर ने आईएएस में एंट्री पाने के लिए disability and other backward class OBC certificates दिया,
जहाँ पे है ना फिर प्रॉब्लम बेसिकली रिजर्वेशन सीरियसली इतनी बड़ी प्रॉब्लम है जिसकी कोई हद नहीं है। बाय द वे मैं यहाँ पर साफ साफ बोल दे रहा हूँ, ये एक अपने में अलग टॉपिक है, मैं इस पर हो सकता है बात भी करूँ बहुत ढंग से।
या जो कि अब शक के दायरे में आ चुके हैं। ये सारे सर्टिफिकेट्स, ये सारा जो उन्होंने एक्सक्यूज दिया, क्यों और कैसे, ये समझना जरूरी है कि ये शायद एक सिस्टम बन चुका है कुछ लोगों के लिए, क्योंकि हो सकता है इस रूट को डंकी बनाकर और भी लोग आईएएस अफसर
I don't know Dunki bro, I have not never watched that movie. Please यार, नॉर्मल टर्म्स यूज करो ब्रो, रिक्वेस्ट।
बने हैं। अगर सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल या कैट में सबमिटेड डॉक्यूमेंट्स को देखें तो खेडकर ने upsc एग्जाम दिया अंडर ओबीसी
वाओ, डिसेबिलिटी लगा दी भाई साहब, ये तो एक्चुअल पूरा पूरा हो गया scam. Mental illness certificate to obtain IAS posting, वाह जी वाह,
प्लस विजुअली इंपेयर्ड कैटेगरीज के अंडर। उसके
आंखें तो उसकी बिल्कुल बढ़िया हैं यार।
ऊपर उन्होंने मेंटल इलनेस सर्टिफिकेट दिया upsc को अपनी पोस्टिंग करवाने के लिए। चलो हो सकता है ये नॉर्मल सी दिखने वाली खेडकर ने चुनौतियों का सामना किया और फिर चुनौतियों को हराकर ias officer बनी। लेकिन फिर कहानी में आती है ट्विस्ट। upsc में ओबीसी ब्लाइंड कैटेगरी में क्वालिफाइंग मार्क्स कम होते हैं तो खेडकर का सिलेक्शन हो जाता है।
हम्म,
सिलेक्शन के बाद उसे All India Institute of Medical Sciences AIIMS Delhi में बुलाया जाता है for verification for disability certificate.
ओ वाओ, गुड,
भाई आपने सर्टिफिकेट सबमिट किया है, उसका वेरिफिकेशन होगा, यह स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल होता है।
हम्म, बिल्कुल जी।
लेकिन वो मेडिकल टेस्ट के लिए नहीं मानती है। इसीलिए नहीं क्योंकि उनको सुई से डर लगता है, इसलिए क्योंकि तब कोविड चल रहा था ना, और कोविड तो बहुतों के लिए बहुत सारा एक्सक्यूज बन चुका है। चलो कोई नहीं, अरे भैया better to be safe than sorry. AIIMS भी बोला भाई आप, आप तो आईएएस अफसर बनने वाली हैं, आपकी बात तो हम मानेंगे, बाद में आ जाइएगा। एम्स ने बाद में बुलाया, फिर से बुलाया, फिर से बुलाया, पांच बार बुलाया, लेकिन खेडकर ना मानी, पांच बार जाने से मना कर दिया।
तो एक बात बताओ, इन चीज़ों के कोई कॉन्सिक्वेंसेज नहीं होते?
तो आपने
क्योंकि ये वेरिफिकेशन टेस्ट हो रहा है, याद रखना, हम यहाँ पे प्रताड़ना नहीं कर रहे कि इंसान की जो विजुअली लेजेस इसको प्रॉब्लम्स हैं, हम यहाँ पे एक प्रोटोकॉल की बात कर रहे हैं कि भाई हम यहाँ वेरीफाई कर रहे हैं कि हाँ आपको एक्चुअल में विजुअली प्रॉब्लम है, आपने झूठ तो नहीं बोला है। तो इसका तो एक होना चाहिए ना कि इसके अटेम्प्ट्स के बाद प्लस अगर एक इंसान मना कर रहा है आने को तो एक और ये फीचर होना चाहिए, ठीक है भाई नहीं आना चाहते आप दूसरा ऑप्शन अवेल कर लीजिए, हम आ जाएंगे आपके पास। आई एम प्रीटी श्योर होगा, ये सारी चीज़ें होंगी, क्योंकि जब सिस्टम्स बनते हैं इतना तो दिमाग ला के इंसान बनाते हैं सिस्टम्स। बट मुझे समझ नहीं आ रहा है एक पनिशमेंट का या फिर एक नेगेटिव आउटकम का होना चाहिए ना प्रोटोकॉल कि भाई अगर आप पांच बार नहीं आते तो हम आपकी पूरी एप्लीकेशन को वापस it will be reviewed I guess.
सोचा होगा अब तो भांडा फूट गया ना। अब आता है अनदर शॉकर। खेडकर ने नकली डिसेबिलिटी वेरिफिकेशन रिपोर्ट बना डाली एक लोकल प्राइवेट अस्पताल से, और फिर वो ज्वाइन करती हैं पुणे में एज अ प्रोबेशनरी ऑफिसर। अब upsc में ना इसको लेकर एक
But उसका क्या हुआ दैट वेरिफिकेशन का, वो रिपोर्ट एक्चुअल में सेटिस्फाई कर दिया उस रिपोर्ट ने जो वेरिफिकेशन चाहिए।
रेड फ्लैग जरूर रेज हुआ कि ये प्राइवेट हॉस्पिटल का सर्टिफिकेट कैसे चल सकता है, लेकिन तब भी उसे पुणे के लिए ज्वाइनिंग ऑर्डर्स मिल जाते हैं जिस सर्टिफिकेट को एक्सेप्ट करने का तुक ही नहीं बनता है।
हम्म, सो सिस्टम एरर है यार, सिस्टम एरर है ये तो सिंपल सिंपल। यहाँ पे एक करप्ट इंसान या एक फ्रॉडिया इंसान क्यों फंक्शन कर पा रहा है? क्योंकि सिस्टम में इतने ज्यादा प्रेवलेंट एरर्स हैं, लूप होल्स हैं। कभी भी किसी भी सिस्टम के अंदर अगर आप इतनी ज्यादा चीजें छोड़ोगे तो उसका फायदा उठाने वाले जो भी लोग नेगेटिव या डार्क पर्सनालिटी तुम्हारे ट्रेड्स में हाई रैंक करते हैं वो आपको दिखेंगे उभरते हुए। सिंपल सी बात है, चेक्स एंड बैलेंसेस। ये देश या कोई भी देश प्रोग्रेस वहां करता है जहां पे चेक्स एंड बैलेंसेस होते हैं। आम नागरिक के बिहेवियर पे चेक्स एंड बैलेंसेस हैं जिसको हम पचास तरीकों से आप ऑलरेडी देख रहे हो, लेकिन जो उन पे लागू कर रहे हैं ये बिहेवियर, उनके खोपड़ी पे भी चेक्स एंड बैलेंसेस बहुत ही खतरनाक हद तक या फिर उतनी ही हद तक लागू हुए हुए हैं। तो सिस्टम फिर फंक्शनल होता है क्योंकि जो कर रहा है उसको भी डर है कि मैं प्रोटोकॉल ना तोड़ूं। जब आपको डर ही नहीं है, अरे तो जानने वाले हैं यार, अरे जाने दो, अरे इनका करने दो, अरे छोड़ो छोड़ो, कोई दूसरा आया पता नहीं उसकी शक्ल पसंद नहीं आई, उसके लिए कॉम्प्लेक्स कर दिया आपने प्रोसेस, आपने बेमतलब उसका पैर तोड़ दिया। यहाँ पे कितने लोग हैं जो आईएएस अफसर के किसी दफ्तर में गए हैं, किसी गवर्नमेंट दफ्तर में गए हैं और आपकी शायद उनको शक्ल पसंद नहीं आई होगी, उन्होंने आपको बैठा दिया पीछे। प्रोटोकॉल क्या, धज्जियां उड़ाने, आप लाइन में लगे हो गए धज्जियां उड़ाने, आप घंटे घंटे काम कर रहे हो धज्जियां उड़ाने, आप जो सब कुछ जो कागज जितना सब कुछ था जैसे दूसरा इंसान कर रहा है वैसे ही कर रहे हो, वो गए धज्जियां उड़ाने। एक अलग ही मूड बेस्ड दुनिया चल रही है ईगो पे, हमारे अपने ये अरे अरे इनका करवा रहे, आप बैठिए आप बैठिए। मैंने कितने जगहों पे सुना है, मैं क्या बोलूं, ड्राइविंग आरटी ऑफिस में कहीं कहीं बार चाय पिलाई जाती है अंदर बैठा के। अबे कैसे प्रोटोकॉल है ना, कैसे हो सकता है, फायर हो जाने चाहिए सबकी सब टेक्निकली एक झटके में। चाय कहां पे ला रहे हो, कहां यहाँ व्यवहार थोड़ी चल रहा है यहाँ पे, अपने घर में करो ना व्यवहार, घर पे बुलाओ।
भाई ऐसी सिस्टम चाहे कितना कह लो, देश बढ़ना है, देश बढ़ना है, यहाँ पे कितने लोग बातें करते हैं भाई, हम भी करते हैं, सब कोई चाहता है, ऐसे बढ़ेगा ही नहीं क्योंकि सिस्टम एरर इतना ऊपर है यार, सिस्टम लेवल का फेलियर इतना हाई है जिसकी कोई हद नहीं है। सिस्टम फंक्शन करेंगे तो स्पीड आएगी ना। फिर जो तुम्हारा बेसिक लेखपाल से, म्युनिसिपल बॉडीज से, यहाँ पे जब सबका काम इतना लैक्स है, क्योंकि किसी को भी अपर स्टेजेस में डर ही नहीं है, क्योंकि मेरा काम मैं कैसे लागू कर रहा हूं इस पे कोई ओवरसाइट है, थ्योरेटिकल ओवरसाइट है, बट प्रैक्टिकल लास्ट टाइम पे वो ओवरसाइट कब पूरा पूरा तुम्हारा उन्होंने प्रोटोकॉल फॉलो करके पूरा चेक किया था, कितने लास्ट टेन इयर्स में तुम्हारे इन्होंने फायरिंग करी है इसके बेसिस पे, कितने करप्ट केसेस उन्होंने एक्सप्लोर किए, कितने लोगों की कंप्लेंट्स है जिन पे बैठ के पूरी इन्वेस्टिगेशन हुई है, क्योंकि I am pretty sure बहुत सारे लोग होते हैं, बहुत नागरिक होते हैं जो बहुत जागरूक होते हैं, बहुत तगड़े लेवल पे वो कंप्लेंट्स भी करते हैं, बट क्या एक्शन हुआ उनके कंप्लेंट्स के बेसिस पे? सारा जब तक डेटा और फैक्ट्स सामने नहीं आएंगे तुम बैठे रहो, तुम्हें स्टोरी में सुन रहा है एम्स वाला इंसान, वहां से एक गवर्नमेंटल बॉडी हो गई जो कह रही है हमें दो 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 दो, तुमने इग्नोर ही कर दिया उसको, सिंपल, आहा, ignored. If that is possible then खत्म बात। प्राइवेट तुम्हारे हॉस्पिटल उसको रिप्लेस कर सकता है। तो यहां पे सिस्टम लेवल फेलियर हो गया। And system level failure, I mean there are people, these are humans, systems जहां आपने प्लेस कर दी चीज इतनी स्मूथ हो जाती है जिसकी कोई हद नहीं है। वहीं पे अगर तुम डेली बेसिस हो कि क्या कर रहे हैं, तुम अपने मेमोरी के बेसिस पे कर रहे हो, तो आपको कोई वो नहीं है ना स्ट्रीमलाइन करने की चीज। जहां चीज स्ट्रीमलाइन हो जाती है, अस्सी कॉग्निटिव एनर्जी सेव हो जाती है, सिस्टम ऑलरेडी चल रहा है, वो सब कुछ बताता रहता है, प्रोटोकॉल सारे आपके वो हैं। तो इसलिए तुम देखते हो हैंडबुक्स होती हैं, वर्कबुक्स होती हैं, ऑफिस में हैंडबुक होती है, लिटरली हैंडबुक है जिसमें पूरा सिस्टम दिया हुआ है, आपको सोचने की जरूरत ही नहीं है। The whole point of handbook is saying is that you don't have to think. तुम कॉग्निटिव एनर्जी मेंटेन रखो, तुम बस देखो अगर ये हो रहा है, देखो इस सेक्शन में तुम्हें क्या तुम्हारे पास ऑप्शंस अवेलेबल हैं, ए बी सी, इनैक्ट करो। That's your job, you are not an annihilator. लोगों की जिंदगी तबाह मत करो अपने ईगो के बेसिस पे, सिस्टम फॉलो करो, सिंपल सिंपल, देश बहुत तेज बढ़ेगा।
है, जिस पुणे में सर्विस का चांस ही नहीं बनता है, स्टेप बाय स्टेप हर जगह रूल्स का मजाक बनाया गया। इससे भी एक बड़ा सवाल उठता है कि क्या UPSC selection process, क्या आईएएस में पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस, नेपो इन्फ्लुएंस इतना ज्यादा रोल प्ले करने लगा है कि पूरा का पूरा सिस्टम बुरी तरीके से कॉम्प्रोमाइज हो चुका है?
और दूसरा क्वेश्चन, कहां पे नहीं कर रहा? Let's find out in India in the entirety, कोई भी गवर्नमेंटल बॉडी इंस्टीट्यूशन उठाओ जहां पे भर्तियां होती हैं, कौन सी एक है जहां पे लेट्स फाइव इयर्स में या लास्ट टेन इयर्स में किसी भी तरह की हमने जो बातें करी हैं, इंटरफेरेंस, नेपोटिज्म के द्वारा, करप्शन, लूप होल्स, इनका एरर रेट बहुत लो है। और उसको फिर रखो ground zero model, what are they doing right.
बिकॉज लेट्स जैसे 25 सिस्टम है, अगर किसी ने भी यहाँ पे कंपैरेटिव स्टडी करी तो उसको पता चलेगा 25 के 25 एग्जैक्टली एक दूसरे जैसे ही हैं। तो फिर 25 में हम अभी क्या कर रहे हैं, एक की बात कर ले रहे हैं। ओ 25 में 24 छुपा दिए, एक में अरे यहाँ पे तो नेपोटिज्म प्रॉब्लम है, अरे यहाँ पे तो ये प्रॉब्लम है। लेट्स जस्ट 5 सेकंड के लिए अपनी आँख पीछे करो, जूम आउट करो और देखो कि जो 25 की 25 सिस्टम है इसकी वजह से सबको देखते हैं क्या सब में प्रॉब्लम है क्या एग्जिस्टिंग। और हमें देखना कभी दूसरी तरफ से कौन सा सिस्टम है जिसमें system rate, sorry error rate सबसे छोटा है, जिसमें एरर रेट सबसे छोटा है इसको मॉडल बनाओ। इसमें क्या हो रहा है जो बाकी के 24 में नहीं हो रहा। दैट्स सिंपल, तुम्हारे को जो फॉलो करना है लाइन ऑफ थिंकिंग.
और अगर हो चुका है तो ऑनेस्ट ऑफिसर क्या सोचेगा कि यार इसीलिए मैं सिलेक्ट हुआ हूँ, तो भाई पहुँच लगाकर मैं भी कुछ कर लेता हूँ। और मजे की बात
I am pretty sure honest officer is not oblivious कि मैं इसीलिए यहां पहुंचा हूं, आज मैं अखबार में पढ़ रहा हूं कि ऐसा होता है। He is living that reality, he knows everything, he knows every single thing. There is, I don't think तुम्हारे जो ऑनेस्ट ऑफिसर है ये तुम्हारा एक फिक्शनल वो हो गया। जब तुम सिस्टम के अंदर होते हो टू अ डिग्री, या तो तुम सिस्टम से डिस्टेंस हो जाते हो, तुम्हें करप्शन कहेगा या तो हमें ज्वाइन करो, या तो हम तुम्हें अपने से इतना दूर कर देंगे ताकि हमें तुमसे डर लगना बंद हो जाए। ईमानदारी इंटीग्रेट नहीं कर सकती करप्शन के साथ, कर ही नहीं सकती, दोनों ऑपोजिट्स हैं पोलर एक दूसरे के। तो या तो ईमानदार इंसान को तबादला करके इतना दूर भेज देंगे ताकि वो हमसे इतना दूर रहे कि हमें, हमें डर ना लगे कि ये एग्जिस्ट करता है, ये देख रहा है सब कुछ और ये सलाह लेता नहीं है कुछ। तो ये जितने भी रूल ब्रेक्स हम कर रहे हैं और सामने वाला लेट्स से नहीं करता तो हमें उससे डर लगेगा। I am pretty sure they know, everybody knows.
सुनो, जब आदमी झूठ बोलता है तो उसे छुपाने की कोशिश करता है, लेकिन हमारे यहाँ तो झूठ बोलना इतना कूल फैशन बन गया है कि सिस्टम का मदर सिस्टर करने में लोगों को मजा भी आता है और फिर डिनर टेबल पर उसको डिस्कस भी किया जाता है। क्योंकि खेडकर ने upsc दिया, अपीयर्ड अंडर ओबीसी कैटेगरी, जहाँ क्रीमी लेयर सर्टिफिकेट का लिमिटेशन होता है, माने annual parental income of 8 lakh rupees, 8 lakh रुपए सालाना, उसके नीचे ही आप इस पर अप्लाई कर सकते हो। लेकिन पॉपो दिलीप खेडकर, जिन्होंने रिटायरमेंट ली as a senior Maharashtra government officer, उनकी कुल संपत्ति 40 करोड़ रुपए है। बताई जाती नहीं, 40 करोड़ रुपए तो ऑफिशियली है क्योंकि उन्होंने इलेक्शन लड़ा था, इलेक्शन एफिडेविट में ये अमाउंट भरा था। प्रकाश अंबेडकर की वीबीए पार्टी से इलेक्शन लड़ा था, तो ये ऑफिशियल फिगर है, अनऑफिशियली उनकी संपत्ति से दुगनी भी हो सकती है। तो यहाँ भी रूल्स को तोड़े मरोड़े गए, और ये इसलिए क्योंकि pooja khedkar एक स्ट्रॉन्ग आईएएस, एक एडमिनिस्ट्रेटिव फैमिली बैकग्राउंड से आती है। सिस्टम अच्छी तरीके से इन लोगों को मालूम होता है और इनको मालूम होता है वीक पॉइंट्स कहां है, सिस्टम को तोड़ा कैसे जा सकता है। पूजा के फौ फौ दिलीप खेडकर कमिश्नर
जा सकता है मींस कि these are the people who figured this out. I think simple ऐसे तोड़ते हैं, they are part of that broken system and I am pretty sure ऐसे बहुत होंगे, इसलिए ये नॉर्म है। Probably they didn't even think about all of these things जो आज हम बात कर रहे हैं और हम बहुत चक्के हो रहे हैं। Probably to them it's just hmm, It's not like oh mastermind कैसे तोड़े सिस्टम को। मुझे एक लूप होल मिला यहाँ पे, वहां पे, वहां पे। I am pretty sure they were just like बनवा दो, अरे यहाँ पे वाला लगा, अरे यहाँ पे यार लगा दे, अरे सिंपल इग्नोर करो उनको, उनको। As they went along, I am pretty sure cognitive energy तक नहीं गई होंगी। ये जितनी प्रॉब्लम्स हैं हमें जो दिख के हमें वो लग रहा है कि अरे ये कैसे हो गया, उनके लिए होगा कि ए, छोड़ो चाय बताओ तुम ये बताओ ये, ये, ये। वो वहां पे उन्होंने कहा हम तीन सेकंड भी वेस्ट नहीं करेंगे, क्योंकि हमें पता है through existing so many examples and evidence इनके ब्रेन में कि हमको इंटुइटिवली आगे बढ़ने दो।
ऑफ पोल्यूशन, आयरॉनिक है, पोल्यूशन, कमिश्नर ऑफ पोल्यूशन डिपार्टमेंट में थे। पूजा के जो मैटरनल ग्रैंडफादर थे वो भी IAS officer, मां सरपंच। एक मॉक इंटरव्यू में पूजा ने अपने आप को एकदम बेचारी बताया। पिता के पास तो पैसा ही नहीं है, पेरेंट्स का डिवोर्स हो
यूट्यूबर होना चाहिए था उनको यार।
चुका है और वो अपने मां के साथ रहती हैं।
<laughs>
लेकिन पापा ने अपने लोकसभा एफिडेविट में तो ऐसी कोई सेपरेशन की बात अपने एफिडेविट में नहीं लिखी। वैसे मॉक इंटरव्यू में खेडकर ने जो भी सवाल का जवाब दिया <laughs> उसे देखकर तो यह लग रहा है कि अगर ये IAS officer बन सकती है तो मैं भी शाहरुख खान से कम नहीं हूं।
Sir, I am not aware. Sir, I'm not aware of the exact statistics.
How much percentage?
I'm not aware of the exact reason.
फिलहाल खेडकर की ट्रेनिंग वाशिम शिफ्ट कर दी गई है, जहां वो सुपर न्यूमररी असिस्टेंट कलेक्टर का पोस्ट संभालेंगी। माने बेसिकली तो अभी पनिशमेंट पोस्टिंग है, लेकिन इससे भी ज्यादा पनिशमेंट मिलने की जरूरत है। इस पूरे वारदात से कुछ अहम सवाल सामने आते हैं और इन सवालों का जवाब तो देना पड़ेगा सरकार को, नहीं तो बहुत ज्यादा डाउट क्रिएट होगा पूरे के पूरे upsc सिस्टम पर। देखो, ये लाल बत्ती वाला जो कल्चर है ना, ये बुरे तरीके से आईएएस में फैल चुकी है। अब प्रोबेशनरी अफसर भी गाड़ी, बत्ती, नौकर चाकर डिमांड कर रहा है, इसे रोकने की जरूरत है।
श्योर, बिकॉज ये आज से नहीं एग्जिस्ट कर रहा। जब मैं छोटा सा बच्चा था, अब हम बात करें शायद पच्चीस साल की, बीस साल की, मैं तो तब से सुनता आ रहा हूँ यार ये।
थोड़ा सा ट्रेनिंग करो भाई IAS officer का भाई इसके लिए है। नंबर दो, क्या पैसों और IAS अफसर का रिश्ता अब इतना गहरा हो चुका है कि वो कॉन्ट्रैक्टरों से गाड़ी के नंबर प्लेट मंगवा रही हैं, इतने मोटे-मोटे पैसे कमा रही हैं, इस पर भी एक चेक एंड बैलेंस की अब दरकार आ चुकी है। नंबर तीन, क्या दुनिया के सबसे कठिन परीक्षा को भी किसी तरीके से तोड़ा गया है, उस पर एक वीकनेस मिली है? क्या खेडकर के ओबीसी प्लस ब्लाइंड कैटेगरी ने माने इस गलत इस्तेमाल किया गया है, और वो क्या अकेली हैं इस सिस्टम को इस तरीके से एक्सप्लॉइट करने के लिए, या दूसरे लोग भी हैं उसकी तरह? यह भी छानबीन करनी चाहिए। नंबर चार, क्या upsc और आईएएस सिस्टम को पॉलिटिकल इंफ्लुएंस इतनी बुरी तरीके से दबा चुका है? क्या और भी ऐसे खेडकर हैं हर मोड़ पर जो सिस्टम को तोड़ रहे हैं? नंबर पांच, क्या pooja khedkar की तरह और भी नेपो IAS ऑफिसर्स हैं सिस्टम में जो अपने मां-बाप के दम पर उछल रहे हैं? जब मीडिया ने पूजा के मां से बात करने की कोशिश की तो यह पाया।
त्या त्या बाहेर आलेल्या आहेत. या मनोरमा खेडकर ज्या आहेत त्या बाहेर आलेल्या आहेत.
मी सगळ्यांना.
माता जी को कुछ खास पछतावा तो लग नहीं रहा है अभी, उनके बारे में और भी अपडेट हम
या श्योर, आई मीन उस छोटे से वीडियो से तुम हम ये सरमाइज कर सकते हैं ईजिली, क्योंकि अगर वो उसी छोटे से वीडियो में रो रही होती <laughs> तो हमारे भाई कहते मैं क्या यार चिल मारे यार।
देते रहेंगे। लेकिन एक प्रोबेशनरी ऑफिसर को दो साल के लिए ट्रेनिंग पहले करना होता है, चीजें सीखनी होती हैं, लेकिन वहाँ तो यहाँ लाल बत्ती मांग रही हैं, स्टाफ मांग रही हैं। शायद दूसरे नए आईएएस अफसर की तरह खेडकर को भी रील्स बनाने का शौक लगा होगा, लेकिन इससे पूरे सिस्टम पर सवाल तो जरूर खड़ा होता है। एक मेहनत से काम करने वाला स्टूडेंट भी देखेगा कि कैसे ओबीसी प्लस ब्लाइंड कोटा का मिसयूज किया जा रहा है, उसे भी लगेगा कि भैया क्या पॉइंट है, हाँ सिस्टम करप्ट है, रिजर्वेशंस करप्ट हैं, ऑनेस्टी की कोई रिस्पेक्ट है नहीं, पकड़ा कोई जाता नहीं। इसीलिए अगर सरकार इस मामले में सीरियस है तो इस ओबीसी प्लस ब्लाइंड कैटेगरी का फुल इन्वेस्टिगेशन करना होगा और खेडकर ही नहीं पूरे सिस्टम को चेक करने की जरूरत है। UPSC को फुल्ली फूल प्रूफ और आइसोलेटेड फ्रॉम इन्फ्लुएंस बनाना होगा, नहीं तो नीट के बाद री UPSC के नारे लगने शुरू हो जाएँगे। और कभी ना कभी किसी ना किसी सरकार को आईएएस ऑफिसर्स और ये जो पैसों, ये जो रिलेशनशिप है ना मनी एंड IAS officer, इस पर सर्जिकल स्ट्राइक तो करना पड़ेगा।
सिर्फ IAS officer नहीं है, सिस्टम का पूरा हुआ है। तुम आई थिंक सबसे जब बॉटम पे जाओगे सिस्टम के और टॉप पे जाओगे तो मैं देखेगा ये एक पूरा सारी फ्लोर्स में चल रहा है, आईएएस सिर्फ एक फ्लोर पे बैठा है। मैं तुम्हें बता रहा हूँ, हम लोग को चीज़ों को इतना ज़्यादा जूम इन करके देखने के बजाय हमें पीछे से देखने की ज़रूरत है। आप पूरे सिस्टम को देखो, यू नो इंस्टेड ऑफ वही है ना, हमें आईएएस अभी पकड़ लिया है, अभी आप ऐसे ही एग्जामों में ऐसे ही सारे प्रोसेस में आप दूसरे भी जाके उनको देखोगे तो आपको दिखेगा to a great degree comparison में आपको देखेंगे सिमिलैरिटीज कहाँ कहाँ छोटी छोटी जगहों पे बहुत ज़्यादा प्रिविलेज लोगों ने, बहुत ज़्यादा पहुँच वाले लोगों ने, बहुत ज़्यादा मतलब, अ, सिर्फ ये भी नहीं कि वो इंस्टेंसेज हैं, आपको दिखेगा एक ट्रेंड है, there is a pattern word होता है जो आपको पैटर्न दिखेगा कि ये प्रैक्टिसेस में पैटर्न्स हैं जहाँ पे बहुत तगड़े लेवल का लैक्स है, तेरे तगड़े लेवल का कुछ लोगों के लिए एक्सेप्शन है, कुछ लोगों के पावर के बेसिस पे या सिंपल जान पहचान के बेसिस पे चीज़ें बहुत स्ट्रीमलाइन हो रही हैं उनके लिए, बाकी दूसरों के लिए एक्चुअल में चीज़ें कठिन हो जाती हैं। एटीट्यूड प्रॉब्लम्स हैं, एटीट्यूड प्रॉब्लम्स मतलब कि भाई कुछ लोगों से एकदम ही बदतमीजी से बात करी जाती है, सबसर्वियंस की तरह ट्रीट किया जाता है, कुछ लोग अलग लेवल का ट्रीटमेंट मिलता है, जो कि जहाँ पे जहाँ पे सिंपल जिस प्लेटफॉर्म में ट्रीटमेंट सबको सामान्य मिलना चाहिए। तो ये सब तो प्रेवलेंट है बहुत बेसिक लेवल पे। आप सिंपल किसी ऑफिस के दफ्तर चले जाओ जहाँ पे आप सबसे बेसिक लेवल के एम्प्लॉय जो गवर्नमेंट का हो गया उससे आप इंटरेक्ट कर रहे हो, और जब आपको एटीट्यूड प्रॉब्लम, सिस्टम में गवर्नेंस की प्रॉब्लम, यानी कि उसका जो काम है उसको कैसे गवर्न कर रहा है, फंक्शनैलिटी की प्रॉब्लम उस बेसिक लेवल पर जब दिख जा रही है, तो आप उसको सिंपल कैरी फॉरवर्ड करते चले जाओ ऊपर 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 ऊपर, तभी वो चीज चल पा रही है, क्योंकि उसका ऊपर वाला very basic way to look at it allow कर रहा है ना। He is able to perform in such a Prejudiced, broken, dysfunctional and किसी किसी के लिए हाईली फंक्शनल, यानी कि भाई पार्शल। वो कैसे हो रही है? क्योंकि कुछ ना किसी तरह से ऊपर से ओवरसाइट में इमीडिएटली उनके ऊपर बैठे हैं, या फिर उनके बगल में ही ऑफिस में बैठे हों, वो यहीं बैठा है, वो देख रहा है सब कुछ, वो भी मुस्कुरा रहा है ना। और फिर तुम इसको बस एशलॉन्स में पुट करते चले जाओ और आईएएस एक ऊपर एशलॉन में बैठा हुआ है। सिस्टम प्रॉब्लम है यार।
और मोदी जी ने तो कहा भी था कि भैया ना खाऊंगा ना खाने दूंगा। तो जो ईमानदार अफसर हैं उनके लिए, उनके खातिर ये सर्जिकल स्ट्राइक करो।
नागरिक के खातिर करो। ईमानदार अफसर I don't think is just नागरिक। बेस लेवल पे जो डेली इंटरेक्शन, आईएएस चाहे कोई भी ऑफिस ले लो तुम, कोई भी, वो काम किसके लिए कर रहे हैं? लोगों के लिए। सो डायरेक्ट इंपैक्ट देखो किस पे हो रहा है, डायरेक्ट डेली बेसिस पे लोगों पे। अगर आईएएस ऑफिसर्स के बाहर एक इंडिपेंडेंट बॉडी आ जाए, कोई भी प्राइवेट इंडिपेंडेंट बॉडी आ जाए और वो सर्वेस करे, अनोनिमस सर्वेस, जितने लोग भी बाहर आए हैं, हम यहाँ इसका IAS officer से कोई लेना देना नहीं है, कंप्लीटली अनोनिमस है। आप अपना सिंपल रेट करो, आपका जितना भी काम था, टाइम कितना लगा, कितने टाइम से आपको लगता है होना चाहिए था, ट्रीटमेंट कैसा था, जो भी सिस्टम को आप कैसे रेट करोगे, आपका पर्सनल एक्सपीरियंस कैसा था, सात क्वेश्चंस में बस, ताकि आदमी को यह भी नहीं सामने सरदर्द हो जाएगा। और सात क्वेश्चन को सिंपल अगर तुम लाइकर्ट स्केल पे सेवन के हाईली डिसएग्री से हाईली अग्री तक, तो उनको एक एक्चुअल में नंबर मिल जाएगा स्टेटिस्टिकल, क्या हाल है।
जो काम आप पिछले दस सालों में नहीं कर पाए हो वो अगले पांच सालों में करो। सिस्टम को थोड़ा साफ बनाने की जरूरत है। upsc में जीरो धांधली की जरूरत है। लाल बत्ती को, ये कल्चर को कंट्रोल करने की जरूरत है। और आईएएस को कम से कम ना थोड़ी ट्रेनिंग देने की जरूरत है कि भाई आप देश के भला के लिए काम कर रहे हो यहां, अपने बैंक बैलेंस के भलाई के लिए नहीं। भाई प्लीज ये बात को क्लियर करना पड़ेगा।
बट ये आप आईएएस को ट्रेन नहीं कर सकते ना, जब उसको बचपन से ही ट्रेन किया जा रहा है, सराउंडिंग ट्रेन कर रही हैं बचपन से। हमको जब चार पाँच छः सात, आई मीन या छः सात साल से हमको पता जा रहा है लाल बत्ती, इनकी जिंदगी तो ऐसी होती है, अरे नौकर चाक, तो मेरी ट्रेनिंग हो रही है ना, मैं जरा सा बच्चा हूं तो मेरे को उस सपनों के लिए ट्रेन कर रहे हो, वैसे मेरे को तो अब करना ही नहीं, तो मेरा तो चलो मेरा मतलब नहीं होता, बट कितने लोग हैं जिनको ये करना है, उनको किस लेवल की आपने ब्रेन वॉशिंग कर दी ना उनकी, आपने जो लाइफ के लिए ब्रेन वॉश किया वो आप चाहे उसको <laughs> एक्सटिंक्शन कहते हैं, ठीक है, किसी बिहेवियर को रिमूव करना बिहेवियरिज्म की तुम्हारी थ्योरीज के अंदर उस एक्ट को कहते हैं एक्सटेंशन, कि आप एक बिहेवियर को अनलर्न कराना सिखा रहे हो। आप एक्सटेंशन कहां से करा लोगे जब इंसान को बिहेवियरली भाई तुमको वायर किया गया है प्रॉपरली कितने टाइम तक, बीस साल, पंद्रह साल, वो भी माँ बाप ने, समाज ने। तुम्हें लगता है दो या एक साल की ट्रेनिंग क्या है उसको एक्सटेंशन की तरफ ले आएगी बिहेवियर के? नहीं, घंटा। गुड वीडियो यार।